हेलो एवरीवन, इस वीडियो में बात कर लेते हैं sequent scientific की। क्विकली एनालिसिस देख लेते हैं। चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना मत भूलेगा। तो sequent scientific में आप देखोगे तो आज स्टॉक में तेजी देखने को मिली और अच्छा मूव था, 17-18% के ऊपर की दिशा रही। प्रॉफिट बुकिंग भी हुई फिर 122 के आसपास और स्टॉक क्लोज हो गया 120 के अराउंड यहाँ कहीं पे। अब यहाँ पे जो कुछ इंपॉर्टेंट है वो देख लेते हैं। आप देखें स्टॉक काफ़ी टाइम से फॉल कर रहा था, यहाँ ये करेक्शन के फॉर्म में था और करेक्शन भी हो गया। रिसेंटली स्टॉक के नतीजे रहे, नतीजे उतने ठीक तो नहीं रहे, सेल्स थोड़ी वीक थी, प्रॉफिट ठीक है, लास्ट टाइम नेगेटिव था, इस बार पॉजिटिव हुआ है। बट यहाँ पे जो इंपॉर्टेंट है कि स्टॉक में जो बड़ा फॉल आया था इलेक्शन वाले दिन, उसका स्ट्रॉन्ग सपोर्ट बना, यहीं से एक फॉर्मेशन बनी। अब देखो यहाँ से ट्रेंड लाइन मैच आउट हो रही है एग्जैक्ट परफेक्टली, और सेम यहाँ पे एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट के बाद कल थोड़ी सी ठीक ठाक बायर सेलर दोनों दोनों सेम सेम देखने को मिले, बट आज कहीं ना कहीं अच्छी खासी बाइंग देखने को मिली और ऊपर की दिशा में ब्रेकआउट हुआ है ट्रेंड लाइन का यहाँ कहीं पे। अब सस्टेन करता है नहीं करता है वो देखते हैं, क्योंकि ऊपर की दिशा में सस्टेन करेगा तो 125 का लेवल निकलना बहुत इंपॉर्टेंट है, तब कोई यहाँ पे एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट बनता है। 125 का साइकोलॉजिकल लेवल है, तो यहाँ अगर सपोर्ट बना लेता है तो ज़्यादा चांसेस है कि स्टॉक अब बाउंस कर जाएगा, क्योंकि आप देखें पहले भी 125 के लेवल से काफ़ी ऊपर की दिशा निर्धारित हो चुकी है। यहाँ कहीं से आप देखें ऊपर की दिशा पहले भी रही, यहाँ से भी रही, और जब फॉल बने तो 125 जैसी ब्रेक हुआ तो यहाँ पे बड़े फॉल बनते चले गए हर बार। 125 पे रिटेस्टिंग भी हुई, नहीं रुक पाया तो नीचे फॉल आया था। तो इसीलिए इंपॉर्टेंट है 125 का लेवल सस्टेन करना। ई एम एस की बात कर लें तो ई एम एस ऑलरेडी आज ही आज में सारे ई एम ए सपोर्टिव जोन में आ गए और सारे ही सपोर्ट करने लगे। तो आप देखें ऊपर की दिशा में जैसा मैंने कहा कि 125 का एक लेवल इंपॉर्टेंट है, वहाँ पे अगर स्टेबिलिटी आ जाती है स्टॉक में तो डेफिनेटली चांसेस है कि ऊपर की दिशा में अच्छे मूव अपन को देखने को मिलेंगे। यहाँ पे एक नज़र नतीजों पर भी डाल लेते हैं, इसके नतीजे कुछ ही समय पहले रहे थे। आप देखो सेल्स यहाँ पे 361 CR की नहीं, लास्ट टाइम 366 थी, तो सेल्स में थोड़ा वीक हुआ। ऑपरेटिंग प्रॉफिट यहाँ पे 32 CR करा, लास्ट टाइम नेगेटिव था माइनस थ्री के आसपास, तो यहाँ पे ऑपरेटिंग प्रॉफिट ठीक है अपना। इसके बाद अदर इनकम ठीक ठाक रही है, यहाँ नेगेटिव जरूर रही है point seventy one, last time से बेहतर है, last time minus fifty nine C R थी। इसके बाद इंटरेस्ट की बात आए तो ट्वेल्व सी आर करा, डेप्रिसिएशन सिक्सटीन का, लास्ट टाइम ये टेन सी आर और फोर्टीन सी आर, तो उतने ज़्यादा यहाँ पे आप देखें इंटरेस्ट नहीं बढ़ा, डेप्रिसिएशन भी ज़्यादा नीचे नहीं गया, तो एबिटा मार्जिन ठीक ठाक रहे। नेट प्रॉफिट आप देखें एक सी आर करा, लास्ट टाइम यहाँ पे नाइन्टी टू सी आर का नेगेटिविटी थी, तो हालांकि यहाँ पे एक पोटेंशियल देखने को मिला है कि जंप करा है पॉजिटिविटी की तरफ, ज़्यादा बड़े मूव्स तो नहीं देखने को मिले। इन्वेस्टर्स ने अपने थोड़े से स्टेक बढ़ाए हैं यहाँ पे, डी I ने थोड़े से स्टेक बढ़ाए हैं यहाँ पे, सेवन पॉइंट फिफ्टी नाइन हो गया, और यहाँ पे एफ I ने भी थोड़े से स्टेक बढ़ाए हैं। देखते हैं नियर टर्म में क्या कैसा चलता है, जो भी आएगा अपना मूव 125 के बाद आएगा। एक बार 125 सस्टेन करता है तो फिर नियर टर्म में आपका स्टॉक जाएगा कुछ ये लेवल्स पे 130, 130 के बाद फिर अपने ऊपर की दिशा में जो स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस देखेगा एक बार 135 पे कुछ ये लेवल का रेजिस्टेंस होगा। अब ये पूरा जोन देखें तो 135 पे सपोर्ट लेके बाउंस करता रहा, तो यहाँ पे डेफिनेटली 135 पे थोड़ी रेजिस्टेंस देखने को मिलेगी। आई होप यहाँ पे ये चीज़ें क्लियर कर दी हैं मैंने, ये सारे अपने रेजिस्टेंस रहेंगे। यहाँ पे बता दूं मैं लाइव भी रहता हूँ मार्केट आवर में सुबह 10 बजे से 1 बजे तक और शाम को 9 बजे, तो अपनी QUERIES वहाँ पे क्लियर कर लिया करिए, जल्दी हो जाती हैं। लाइव इंटरेक्ट में थोड़ा अलग ही लेवल का एक इंटरेक्शन रहता है और इतने जवाब नहीं दे पाता हूँ कमेंट्स के, ना ही हर एक पे वीडियो बना पाता हूँ, तो लाइव ज्वाइन ज़रूर किया करिए। बात आती है कि स्टॉक में स्ट्रॉन्ग सपोर्ट कहाँ होंगे, तो सपोर्ट की बात है तो स्टॉक में जो स्ट्रॉन्ग सपोर्ट रहेंगे वो रहेंगे ई एम एस के। यहाँ पे आप देखें छोटा सा ये ई एम ए अगर सॉरी पुल बैक आता है तो ई एम ए रहेगा यहाँ पे 100 डेज का, तो 118 पे पहला सपोर्ट, दूसरा सपोर्ट अपन 50 डे ई एम ए पे मान के चलते हैं 116 पे, तो छोटे छोटे सपोर्ट हैं, दो दो पॉइंट के ज़्यादा नीचे नहीं है, क्योंकि स्ट्रॉन्ग सपोर्ट 113 के नीचे नहीं जाना चाहिए, क्योंकि मान लीजिए कल अगर पुल बैक रहता है तो यहाँ से बाउंस बैक करेगा तो अच्छी बात है, क्योंकि ट्रेंड लाइन के ऊपर रहेगा तो ये सोच लो कि ब्रेकआउट फिर सस्टेन कर रहा है, रिटेस्टिंग के बाद चल देगा। तो आई होप यहाँ पे मैंने sequent scientific क्लियर कर दिया है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। This is me Shubham Yadav signing off.